ठीक।
Okay sir. कल का टॉपिक पढ़ा था आप लोगों ने, जनरल एनास्थेटिक्स किसी ने?
हम्म, लैपटॉप चार्जिंग पे वो लाना पड़ेगा एक। नहीं अभी तो नहीं है लेकिन लगाना पड़ेगा। लाना पड़ेगा। क्या बोलते हो उसको, एक्सटेंशन बोर्ड।
दिलीप पढ़ा था कल?
मैम देखा था थोड़ा बहुत तो। एक्चुअली मैम जॉब करता है थोड़ा टाइम नहीं मिलता मैडम मुझे भी। बट मुझे याद है मैम, थोड़ा थोड़ा मैं बता दूँगा जो भी है।
ओके। अब तो स्ट्रक्चर की तो प्रैक्टिस करनी पड़ेगी ना बेटा।
हम्म।
याद याद करने से तो ठीक है, याद तो आप उस टाइम पे कर लोगे पूरा, वो ठीक है, स्ट्रक्चर तो एक बार बनाना ही पड़ेगा। देख लेना आप लोग। ठीक है।
ठीक है मैम, कल आज बना के देखते हैं मैम, कल छुट्टी है वैसे तो कल ट्राई करता हूँ। तो कल वाली क्लास में डाउट होगा तो।
ओके ओके ठीक है, आज का अपना टॉपिक है <clears throat> sedative hypnotics. ये भी अभी अपन, हाँ बेटा अभी मैंने की कहाँ है।
मैम स्क्रीन शेयर नहीं है। हम्म,
हम्म, हम्म, हम्म, हम्म। देखो बेटा, ये जितने भी अभी अपन ड्रग्स पढ़ रहे हैं वो अपन किस पे एक्ट करने वाली होती है, ब्रेन पे, सेंट्रल नर्वस सिस्टम पे एक्ट करने। जनरल एनास्थेटिक्स भी जो भी पढ़े वो भी कौन सी ड्रग्स है, drugs acting on central nervous system.
हम्म।
तो इसमें आपको पढ़ना है general anaesthetic topic, sedative hypnotic, उसके बाद आपका एंटीसाइकोटिक्स है, उसके बाद आपका एक और कोई टॉपिक है। तो जितनी भी सीएनएस पे एक्ट करने वाली ड्रग है वो खत्म हो जाएँगी फिर। तो sedative और hypnotics ये क्या है, दोनों ही मिलते जुलते वर्ड्स हैं, बट क्या इनका मतलब होता है ये मैं बता रही हूँ। अगर मैं sedative की बात करूँ तो ये ऐसे एजेंट्स होते हैं, these are the agents which reduce excitement. बेटा क्या होता है जब किसी का ब्रेन हाइपर एक्टिव हो जाए, जिसको नींद नहीं आता, तो वो कैसा पर्सन हो जाएगा, पागल होने लगेगा, नींद नहीं आएगा, चिड़चिड़ाने लगेगा, उसको प्रॉपर नींद चाहिए। तो ये ऐसे एजेंट्स होते हैं, सेडेटिव्स ऐसे एजेंट होते हैं जो कि एक्साइटमेंट को कम कर दे बट स्लीप नहीं है, उनका माइंड रिलैक्स हो जाएगा बट ड्राउजीनेस वहाँ पे हो सकता है। ड्राउजीनेस का मतलब उसको नींद जैसा फील होगा बट नींद नहीं आएगी, वहाँ पे उसके ब्रेन को वो एक्साइटमेंट कम हो जाएगा। वहीं hypnotics की मैं बात करूँ तो hypnotics ऐसे एजेंट होते हैं जो कि आपकी स्लीप को प्रॉपर अवेयर करके रखते हैं, जैसे जिसको आठ घंटे की नींद चाहिए वो आएगी उसको, जैसे नॉर्मल स्लीप आती है अपन को, ठीक है।
जितने भी सेडेटिव्स होते हैं, अगर आप उनका डोज बढ़ा दो थोड़ा सा तो वो किस नेचर के हो जाएंगे बेटा? हिप्नोटिक। जब आप sedative का डोज थोड़ा सा बढ़ा दोगे तो वो कैसा हो जाएगा, किस नेचर का हो जाएगा? Hypnotics नेचर का हो जाएगा जब आप उसका डोज बढ़ाओगे। और जितने भी hypnotics हैं वो कैसे हो जाएंगे बेटा? वो एनास्थेटिक के एजेंट की तरह काम करने लगेंगे, मतलब और ज्यादा वो, अगर आपने उसका कंसंट्रेशन बढ़ाया तो वो एक एनास्थेटिक, जैसे मैंने बताया था बेंजोडाइजेपिन्स बताया था
हम्म हम्म।
जब मैंने कल आपको जनरल एनास्थेटिक बताया था, तो उसमें मैंने आपको बताया था जिसमें बार्बिचुरेट्स और बेंजोडाइजेपिन्स हैं उसमें, तो अगर आप बार्बिचुरेट बेंजोडा हाँ बेटा,
वो तो मैम वो तो नारकोटिक्स वाली है ना मैम जो मतलब अ, क्या बोलते हैं ये जो वही तो टेबलेट है ना मैम वही तो ड्रग है वो।
नहीं, जैसे मैंने आपको बताया था कि जनरल एनास्थेटिक में आपके बार्बिचुरेट्स भी हैं, तो बार्बिचुरेट्स कौन से ड्रग है बेटा?
हम्म
sedative hypnotic ड्रग है, ठीक है। तो इसमें अभी उनका नाम भी आएगा।
अच्छा मैसेज
अगर आप हिप्नोटिक का थोड़ा भी कंसंट्रेशन बढ़ा दोगे तो वो किसकी तरह काम करने लगेगा आपका?
हाइप्नोटिक्स
एनास्थेटिक की तरह काम करने लगेगा। तो अपन ने तीन दो तीन चीजें समझी। सेडेटिव्स क्या होते हैं? सेडेटिव्स जो है एक्साइटमेंट को कम करते हैं और क्या करते हैं, स्लीप को बढ़ाते हैं, स्लीप जैसा करते हैं पर स्लीप आएगी नहीं, मतलब नींद नहीं आएगी, आपको नींद जैसा लगेगा।
हम्म।
वहीं मैं अगर hypnotics की बात करूं तो hypnotics क्या करते हैं, ऐसे एजेंट है जो कि आपकी स्लीप को बढ़ाएगा जैसे नॉर्मल स्लीप होती है। उसके बाद जितने भी sedative होते हैं वो hypnotics ही कहलाते हैं अगर आप उनका थोड़ा सा डोज बढ़ा दो तो। और अगर हिप्नोटिक का डोज बढ़ा दिया वो क्या कहलाएगा? जनरल एनास्थेटिक, एनास्थेटिक में आ जाएगा, ठीक है। अब बेटा दो क्लासेस में आपकी sedative hypnotic में, sedative hypnotic एक टर्म है बट इसमें कौन कौन सी ड्रग है? दो ड्रग्स आती हैं, एक बार्बिचुरेट्स, दूसरा बेंजोडाइजेपिन्स। तो बार्बिचुरेट क्या है? एक क्लास है, बार्बिचुरेट एक क्लास है और बेंजोडाइजेपिन भी एक क्लास है, इसमें बहुत सारी ड्रग हैं। तो बार्बिचुरेट्स क्या करता है? हिप्पोकैम्पस, बेटा हिप्पोकैम्पस आपके ब्रेन का एक पार्ट है, जहां पे क्या करेगा, मेमोरी लॉस कराने का काम करेगा कुछ समय के लिए, आपको कुछ भी याद नहीं रहेगा। स्लीप साइकिल अफेक्टेड होती है इसमें, बट बार्बिचुरेट की क्या है, सेफ्टी लेस है। बार्बिचुरेट की सेफ्टी लेस है as compare to benzodiazepines. Barbiturates जो हैं उसकी सेफ्टी मार्जिन कम है, मतलब इसके साइड इफेक्ट ज्यादा है, रिस्क फैक्टर इनके साथ ज्यादा है। फार्माकोलॉजिकल एक्शन क्या क्या आएगा बार्बिचुरेट्स का? सीएनएस पे क्या एक्शन आएगा? डोज डिपेंडेंट इफेक्ट है, थोड़ा सा दोगे सेडेशन होगा, थोड़ा और बढ़ाओगे स्लीप एक्शन होगा, थोड़ा सा और डोज बढ़ा दिया एनास्थेसिया आ जाएगा, बट अगर थोड़ा सा डोज और बढ़ा दिया तो पेशेंट काय में चला जाएगा, कोमा में। मतलब यहाँ पे क्या है, आपको डोज का ध्यान रखना बहुत जरूरी है अगर आप बार्बिचुरेट ड्रग दे रहे हो किसी को। ये क्या करता है बेटा, मेमोरी को अफेक्ट करता है और जजमेंट फंक्शन को भी अफेक्ट करता है। हो सकता है कि वो जजमेंट नहीं कर पाए, जैसे सही गलत, और आप बार्बिचुरेट लेके है ना बारबिचुरेट लेके आप क्या कर रहे हो, एक मिनट बेटा, बारबिचुरेट ड्रग्स लेके आप साइड गाड़ी नहीं चला सकते, क्यों नहीं चला सकते, रीजन बता सकते हो?
सर भारी हो सकता है वैसे।
बारबिचुरेट्स ले क्यों बेटा?
ये मतलब अ, मैम ये जो रिगार्डिंग इसका इसका वो रहता है, इसमें ड्रग्स रहते हैं।
ये जो ड्रग्स है आपकी स्लीप साइकिल को अफेक्ट कर रही है, मतलब आपके नशे जैसी ड्रग्स है, मतलब आपको नींद लाने वाली दवाई है, तो आप ये लेके आप कभी भी गाड़ी नहीं चलाने जाओगे, तो मतलब आपके जजमेंट को अफेक्ट कर रही है ना कि आप यहाँ पे जाएं कि वहां पे जाएं, तो ये अ, वो करता है।
हम्म हम्म हम्म।
इसके पास कोई एनाल्जेसिक इफेक्ट नहीं है, कोई दर्द कम वाल- करने वाला नहीं है। अगर आपने इवन इसके साथ क्या होता है, अगर आपने थोड़ा भी डोज बढ़ाया, अगर आपने इसका थोड़ा भी हाइयर डोज किया तो ये क्या करता है, हाइपर एल्जेसिया। बेटा एल्जेसिया का मतलब क्या होता है, पेन, और एनाल्जेसिया का मतलब दर्द कम करने वाला। हाइपर एल्जेसिया का मतलब अगर आपने थोड़ा सा भी बारबिचुरेट का डोज बढ़ाया तो ये दर्द को और क्या करेगा, बढ़ा देगा। इसके एडवर्स इफेक्ट क्या होते हैं, दवाई लेने के बाद हैंगओवर जैसा फील होगा, मेंटल कंफ्यूजन हो सकती है, डिस्टॉर्शन इन स्लीप आर्किटेक्चर। बेटा स्लीप आने की बजाय और क्या करता है, इस नींद को और बिगाड़ देता है। जितना नींद आनी चाहिए थी नींद तो आ नहीं रही, और आर, उसका स्लीप आर्किटेक्चर मतलब जैसे आप दस से आठ सो रहे हो तो वो दस से आठ नहीं सो गया, आप आपका टाइमिंग ऊपर नीचे होने लगेगा। तो ये सब इसके साथ दिक्कत थी। बारबिचुरेट्स के साथ बहुत सारी दिक्कत थी, इसलिए बारबिचुरेट्स का यूज कम कर दिया गया है, क्योंकि इसमें हैंगओवर हो सकता है, मेंटल कंफ्यूजन हो सकता है, इसका सेफ्टी मार्जिन भी कम है, और ये मेमोरी जजमेंट को भी अफेक्ट कर रहा है, और इसके पास कोई एनाल्जेसिक इफेक्ट नहीं है। इवन थोड़ा सा भी आपने डोज बढ़ाया तो ये क्या करता है कि ये आपके दर्द को और बढ़ा देता है। अब बेटा आगे है आपका कि बेंजोडाइजेपिन्स क्या होते हैं। बेंजोडाइजेपिन जो है इसने ज्यादा इंपॉर्टेंस पा लिया बारबिचुरेट्स के साथ। क्यों? क्योंकि इसका कोई भी हैंगओवर नहीं है, मेंटल कंफ्यूजन नहीं होता, प्रॉपर स्लीप साइकिल होती है इसकी, इसकी हाई थेराप्यूटिक इंडेक्स है। थेराप्यूटिक इंडेक्स का मतलब ये होता है बेटा सेफ्टी मार्जिन का डोज और आपका लीथल डोज के बीच का इफेक्ट। अगर इस किसी की सेफ्टी मार्जिन कम है तो उसका थेराप्यूटिक इंडेक्स कम होता है। जैसे 500 mg था और आपने 500 से जरा सा भी थोड़ा सा बढ़ा दिया तो वो डोज क्या हो जाएगा, उसके लिए लीथल हो जाएगा, मतलब डेथ कॉजिंग हो जाएगा। यहाँ पे ऐसा कुछ भी नहीं, यहाँ पे आप थोड़ा सा डोज बढ़ा देते हो तो आपको कोई दिक्कत नहीं होती है। No effect on other body system, जैसे वहां पे आपका मेंटल कंफ्यूजन हो रही थी, स्लीप साइकिल अफेक्ट हो रहा था, यहाँ पे कोई भी बाकी सिस्टम पे कोई इफेक्ट नहीं है इस ड्रग का। इस आप इसके साथ बेटा कम डिस्टॉर्शन है स्लीप आर्किटेक्चर में।
और अगर बेटा मैं बोलूं बार्बिचुरेट की पॉइजनिंग हो जाए, मतलब डोज बढ़ गया, तो उसका कोई एंटीडोट अवेलेबल है क्या? उसका कोई भी एंटीडोट अवेलेबल नहीं है। पर अगर मैं बेंजोडाइजेपिन की बात करूं तो एक एंटीडोट अवेलेबल है, ये फ्लूमाजेनिल नाम है उसका। क्या नाम है? फ्लूमाजेनिल। ये एक स्पेसिफिक डोट एंटीडोट है जो कि सिर्फ बेंजोडाइजेपिन पॉइजनिंग के लिए यूज किया जाता है। समझ में आया? बेंजोडाइजेपिन्स की अगर टॉक्सिसिटी या डोज बढ़ गया तो एंटीडोट क्या है? फ्लूमाजेनिल। ठीक है, कुछ डिग्री ऑफ टॉलरेंस हो सकता है, हो, होता है कोई कोई दवाई की आदत पड़ जाती है, उसको लिए बिना आपको अच्छा नहीं लगता, कोई कोई होती है सही है तो है ही नींद आने वाली दवाई, तो यहाँ पे क्या होगा, कुछ टॉलरेंस हो सकता है। मतलब जैसे अगर आप टॉलरेंस का मतलब 500 एमजी पे आपका काम हो जा रहा था, बट अगर आप लंबे समय तक वही डोज ले रहे हो तो कुछ समय बाद क्या होगा बेटा, आप आया इतना समझ में आ गया? sedative hypnotic का इंट्रोडक्शन समझ में आ गया। उसमें दो ही क्लास हैं आपकी, बार्बिचुरेट्स और बेंजोडाइजेपिन्स। उतना आ गया आप लोगों को कि उसमें कोई डाउट है? किसी को डाउट है क्या?
एक बार रिपीट कर दीजिए मैम थोड़ा।
ठीक है। सेडेटिव्स क्या होते हैं? ऐसे एजेंट्स जो कि क्या करें, एक्साइटमेंट को कम करें, स्लीप को अफेक्ट बिना इफेक्ट किए हुए।
कम करते हैं।
ठीक है, ड्राउजीनेस हो सकता है, मतलब नींद जैसा फील होगा आपको। hypnotics क्या होते हैं बेटा? ये ऐसे एजेंट होते हैं जो कि नॉर्मल स्लीप जैसे आती है आपको वैसे ही इंड्यूस कराएगा। और यहाँ पे क्या होगा बेटा, यहाँ पे कोई भी आपके स्लीप आर्किटेक्चर अफेक्ट नहीं होगा। जितने भी सेडेटिव्स होते हैं वही hypnotics होते हैं, बस उनका क्या होगा, sedative में डोज कम देते हो, हिप्नोटिक में आप डोज बढ़ा देते हो। और जितने भी hypnotics हैं वो एक एनास्थेटिक की तरह वर्क कर सकते हो जब आप उनका थोड़ा सा और डोज बढ़ा दो। ठीक है, और आपके बाद फिर इसमें दो ही क्लास हैं, अपन ने पढ़ लिया बार्बिचुरेट और बेंजोडाइजेपिन। बार्बिचुरेट के कुछ कुछ साइड इफेक्ट है, जैसे मेमोरी लॉस हो सकती है, स्लीप साइकिल अफेक्ट हो सकती है, इसकी सेफ्टी कम है।
हम्म, हम्म।
सीएनएस पे क्या क्या इफेक्ट आ सकता है, डोज डिपेंडेंट है, थोड़ा सा लिया सेडेशन करेगा, उससे थोड़ा ज्यादा ले लिया स्लीप तक पहुंचा देगा, थोड़ा और बढ़ा दिया एनेस्थीसिया हो जाएगा, थोड़ा सा ज्यादा कर दिया पेशेंट कोमा में चला जाएगा, डेथ भी हो सकती है बेटा। मेमोरी जजमेंट को इम्पेयर करता है, कोई एनाल्जेसिक इफेक्ट नहीं है, कोई दर्द कम नहीं करता। और इवन ऐसा होगा कि अगर थोड़ा सा भी आपने डोज बढ़ा दिया तो वहां पे क्या हो सकता है, आपके दर्द को वो बढ़ा देगा। इसके साइड इफेक्ट क्या है, hangover, mental confusion, sleep architecture को अफेक्ट करता है। बेंजोडाइजेपिन्स में क्या है, इसका मोर इंपॉर्टेंस है बार्बिचुरेट से, क्यों? क्योंकि थेराप्यूटिक इंडेक्स इसका हाई है, कोई इफेक्ट नहीं है बॉडी पे इसका अदर, जैसे उसका हो रहा था नींद नहीं आना आपका, कोमा में भी जा सकता है पेशेंट, इसमें स्लीप आर्किटेक्चर इतनी अफेक्ट नहीं हो सकती। उसका कोई एंटीडोट अवेलेबल नहीं है बेटा, अगर बार्बिचुरेट नहीं है वहाँ पे, और बट अगर बेंजोडाइजेपिन्स की पॉइजनिंग हुई है तो आपके पास एक इफेक्टिव एंटीडोट अवेलेबल है जिसको आप क्या बोलते हो, फ्लूमाजेनिल।
फ्लुमाजेनिल।
ठीक है, कुछ डिग्री ऑफ टॉलरेंस हो सकता है।
ठीक।
टॉलरेंस का मतलब ये होता है बेटा कि आप 500 mg drug ले रहे हो बहुत टाइम से, तो अब आपको 500 mg पे अफेक्ट नहीं होगा क्योंकि आपकी बॉडी उसको टॉलरेट कर चुकी है। अब आपको क्या करना पड़ेगा?
अप डाउन मूवमेंट हो सकता है ना कुछ मैम?
क्या हुआ?
Tolerance means tolerance means up down थोड़ा ना।
नहीं, टॉलरेंस मीन्स आपकी बॉडी उस उस डोज पे इफेक्ट नहीं दे। जब उस उस ड्रग का डोज आपको बढ़ाना पड़े या तो ड्रग चेंज करनी पड़े।
बर्दाश्त मतलब। हम्म, ठीक है मैम मैम टॉलरेंस का एग्जैक्ट मीनिंग बर्दाश्त होता है ना शायद I think.
हाँ, टॉलरेट नहीं कर पाना मतलब यहाँ पे बर्दाश्त मतलब आप उसको मार थोड़ी रहे हो बॉडी को, पर एक्शन ही नहीं आएगा तो इतनी दवाई क्या लेके करोगे। आपको क्या चाहिए, जैसे आपका सर दर्द कम नहीं हो रहा तो आप वो दवाई लोगे क्या? एक दवाई ले रहे हो और उससे सर दर्द कम नहीं हो रहा तो फिर वो आप दवाई नहीं लोगे।
नहीं तो। हम्म।
समझ में आया? ये कब होता है? जब आप बहुत समय से एक ही ड्रग ले रहे हो तब ये होता है। तो ये चीज है। अब बेटा इसका इसके इसका वो बता रही हूँ मैं आप लोगों को, अम, कैसे क्लासिफिकेशन है इसका।
ठीक है।
पूरा क्लासिफिकेशन तो मैं आपको कल बताऊंगी, बट कौन कौन से स्ट्रक्चर आपको बनाने हैं वो मैं बता रही हूँ।
हम्म।
ठीक है। अब sedative हिप्नोटिक में क्या है बेटा, जैसे आपका डायजापाम आपको पढ़ना है, अल्प्राजोलम ड्रग है, नाइट्राजेपाम है और फिनोबार्बिटोन है। बेटा ये चार ड्रग्स का आपकी उसमें दिया हुआ है कि इसका आपको क्या बनाना है, स्ट्रक्चर बनाना है। ठीक है। sedative मैंने बता दिया, जो कि क्या करेगा सामने वाले पेशेंट को, सब सब्जेक्ट मतलब पेशेंट, उसके पेशेंट को क्या करेगा, शांत कर देगा, बट वहां पे स्लीप नहीं आएगी, विदाउट इंड्यूसिंग स्लीप।
हम्म।
अब बेटा यहाँ पे जो है आपको ये मैंने रिंग्स बताई हैं, आ यहाँ पे आपको ये वाली रिंग काम आएगी, पायरिमिडीन रिंग। ठीक है, यहाँ पे आपको कौन सी रिंग काम आएगी, ये पायरिमिडीन वाली। समझ में आया? अब मैंने सब रिंग के बारे में बता दिया है, जैसे पायरिडीन, पायरिडाजीन, पायरिमिडीन और पायराजीन, ये चार रिंग होती हैं आपकी। तो आपको कैसे याद करना है?
मैडम एक बार थोड़ा रिपीट कर दोगे इनको, एक बार थोड़ा इनको रिंग को रिपीट कर दोगे एक बार?
हाँ बेटा अभी मैं बता रही हूँ, रिंग्स सुन लो पहले, पूरी रिंग्स सुन लो।
हम्म। हम्म।
आपको बेंजीन रिंग में नाइट्रोजन ऐड करना है, वन वन पोजीशन पे, वन टू, वन थ्री और वन फोर पे। कुछ नहीं है, आपको ट्रिक याद कर लेनी है, डी डास मिडास। ठीक है, कहीं पे भी जैसे पायरिमिडीन, आपका आपका जो बार्बिचुरेट है वो क्या है, पायरिमिडीन डेरिवेटिव है। बार्बिचुरेट जो है वो क्या है, कौन सा डेरिवेटिव है, पायरिमिडीन। तो आपको सुनाई दे रहा है उसमें कौन सी बीच में कौन सा वर्ड आ रहा है, मिड आ रहा है, पायरीमिड आ रहा है, तो आप कौन सा वाला नाइट्रोजन ले, कौन सी वाली रिंग ले लोगे, ये वाली रिंग ले लोगे, ठीक है। अभी फिर से बता रही हूँ,
मैम ये रिंग क्यों दिया मैम? कैसे मतलब?
क्योंकि बारबिचुरिक एसिड में बारबिचुरेट रिंग आएगी, पायरिमिडिन रिंग आएगी।
अच्छा।
जब आपका स्ट्रक्चर देखा गया बारबिचुरेट्स का, sedative हिप्नोटिक वाले का, तो उसमें कौन सी रिंग देखी गई, पायरिमिडिन रिंग देखी गई, ठीक है, पायरिडीन रिंग नहीं आई है।
हम्म
आप कैसे याद कर लोगे, डी डास मिड आस, ठीक है। तो डी का मतलब क्या होगा, वन नाइट्रोजन, डास का मतलब वन और टू पे नाइट्रोजन लिखोगे, ठीक है, और पायरिमिडिन का मतलब वन और थ्री पे नाइट्रोजन, और आस का मतलब वन और फोर पे नाइट्रोजन। समझ में आया? अब मैं बताती हूँ।
हम्म।
पायरिडीन, पायरिडीन का मतलब पहले लिख लेना ऊपर, आपको कुछ में कुछ मत करना, आप आप तो डायरेक्ट याद कर लो कि बारबिचुरेट्स में मुझे कौन सी रिंग याद करनी है, पायरिमिडीन। तो पायरिमिडीन में वन और थ्री पे नाइट्रोजन होता है, समझ में आया? ये वाली रिंग बनाओगे, यहाँ पे ये वाली रिंग बनाओगे जहाँ पे वन और थ्री पे नाइट्रोजन रहेगा, ठीक है।
हम्म, ठीक है ठीक है। हम्म।
अब आपका ये रहा बारबिचुरिक एसिड। बारबिचुरिक एसिड्स में क्या होगा बेटा, बार बार पिरामिड पे गए, पिरामिड पे गए और ऑन कर दिया, मतलब आपने क्या किया वहां पे जाके, जैसे अपन मंदिर में जाके घंटी बजाते तो उनको चालू करते ना कि भगवान हमारी सुन लो, तो जहां पे भी वन और थ्री पे तो आपका नाइट्रोजन रहेगा, इसको यहाँ पे आपने नॉर्मल आपका ये बेंजीन रिंग बनाओगे, ये फर्स्ट पोजीशन पे नाइट्रोजन रहेगा और यहाँ पे भी नाइट्रोजन। तो ये जो ये है, यहाँ पे जितने भी खाली स्ट्रक्चर है वहां पे आप क्या ऐड कर दोगे, डबल बॉन्ड हो। कल भी मैंने ये बताया था। तो ये आपको दिख रहा है सेकंड पोजीशन पे डबल बॉन्ड हो है, फोर्थ पोजीशन पे डबल बॉन्ड हो है, और आपका सिक्स्थ पोजीशन पे डबल बॉन्ड हो है। फिफ्थ पोजीशन पे डबल बॉन्ड हो क्यों नहीं है बेटा? क्योंकि फिफ्थ पोजीशन पे आपको क्या ऐड करना था, आपको वहां पे आर ग्रुप मतलब आपके साइड चेन ऐड करनी थी, तो वहां पे कौन सा ग्रुप ऐड हो जाता है बेटा, डाई इथाइल ग्रुप ऐड हो जाता है। डाई इथाइल ग्रुप कहाँ पे हमेशा ऐड होगा, फिफ्थ पोजीशन पे, बाकी सब जगह पे क्या आ जाएगा, डबल बॉन्ड हो। समझ में आया इतना?
मैडम डाई ग्रुप कैसे ऐड हुआ?
ये बेसिक है। हम्म,
डाई थाइल ग्रुप कैसे ऐड हुआ मैम?
डायथाइल ग्रुप कैसे ऐड नहीं हुआ, आपको बेसिक रिंग सबकी याद करनी पड़ेगी, ये कंप्यूटराइज्ड रहता है, ड्रग मतलब रिंग पे ग्रुप ऐड करते जाते हैं और एक्टिविटी चेक करते जाते हैं। अब अगर मैं यहाँ से डबल बॉन्ड वो हटा दूं सेकंड पोजीशन से तो उसकी एक्टिविटी कम हो जाएगी, वो एक्टिविटी ही नहीं देगा। तो हर ग्रुप की अपनी एक इंपॉर्टेंस है, ठीक है। तो अगर मैं बोलूं कि sedative हिप्नोटिक एक्टिविटी है तो ये आपका डायथाइल ग्रुप होना जरूरी है, जरूरी नहीं है डायथाइल ग्रुप ही हो, आगे ये ग्रुप चेंज होते जाएंगे। समझ में आया?
ये ग्रुप आगे चेंज होते जाएँगे। देखो यहाँ पे ये बारबिचुरिक एसिड का स्ट्रक्चर है, यहाँ पे ये ग्रुप चेंज हो गया। यहाँ पे आपने क्या ऐड कर दिया, एक फिनाइल रिंग ऐड कर दी। क्यों ऐड कर दी? क्योंकि इसका कोई भी एक्शन नहीं था, इस बारबिचुरिक एसिड का खुद का कोई एक्शन नहीं था, ये आपको sedative एक्शन नहीं दे रहा था। तो फर्दर आपने क्या किए, हर कहाँ पे ग्रुप ऐड करोगे आप, यहीं पे ही ग्रुप ऐड कर सकते हो। समझ में आया? फिफ्थ पोजीशन पे ही चेंजेस कर सकते हो, बाकी कहीं भी आप चेंजेस नहीं करोगे। अभी मैं इसका स्ट्रक्चर एक्टिविटी रिलेशनशिप बता रही हूँ आपको, समझ में आया इतना?
बारबेक्यू हम्म।
बेटा ये का, कौन, किसका स्ट्रक्चर है जो ऊपर बना हुआ है?
ये तो पिरामिडिन कौन मैम वो बताया ना हमने अभी क्या है।
ये वाला जो है वो तो मैंने आपको ट्रिक बताई। ये स्ट्रक्चर किसका है आपका? बारबिचुरिक एसिड का। समझ में आया किसका स्ट्रक्चर है ये? बारबिचुरिक एसिड।
हम्म,
ये पूरे स्ट्रक्चर का नाम क्या है?
एसिड का
बारबिचुरिक एसिड। और इसमें रिंग कौन सी है बेटा?
एसिड
पायरिमिडीन रिंग है। कौन सी रिंग है?
बे
पायरिमिडीन रिंग। जब आप बेंजीन में वन और थर्ड पोजीशन पे नाइट्रोजन ऐड कर देते हो तो उस रिंग का नाम क्या हो जाता है? पायरिमिडीन। समझ में आया?
हम्म।
तो आगे स्ट्रक्चर क्यों लेके आए? देखो बेटा, barbituric acid itself has no any sedative hypnotic activity, यही है बारबिचुरिक एसिड जो है बेटा। पहला स्ट्रक्चर यही बनाओगे आप जब भी sedative हिप्नोटिक लिखोगे। बारबिचुरिक एसिड के पास कोई भी sedative हिप्नोटिक एक्टिविटी नहीं थी। क्यों बेटा? क्योंकि इसके पास हायर पोलैरिटी है। डबल बॉन्ड ओ दिख रहा है यहाँ पे, ये डबल बॉन्ड ओ, ये डबल बॉन्ड ओ, ये डबल बॉन्ड ओ।
हम्म।
बेटा जितनी ज्यादा पोलर ड्रग रहती है वो एक्शन नहीं देती है। पोलर ड्रग के साथ एक दिक्कत है, वो एक्शन इतनी जल्दी नहीं देती, आपकी बॉडी से जल्दी से सॉल्युबलाइज होके एक्सक्रीट आउट हो जाती है।
क्यों मैम?
तो इसकी पोलैरिटी के कारण बारबिचुरिक एसिड की कोई भी एक्टिविटी नहीं थी। अब बेटा ये जो आप बोल रहे हो ना डाइथाइल, बेटा कारण यही है, जितना आप, आपकी सेल मेम्ब्रेन किससे बनी हुई है, लिपिड नेचर की है।
बस क्यों नहीं देती मैम कारण?
अगर आप वाटर सॉल्युबल बनाओगे तो आपकी बॉडी से क्या एक्सक्रीट आउट होगा, जितना भी वाटर सॉल्युबल मटेरियल होगा वो एक्सक्रीट आउट हो जाता है यूरिन के थ्रू।
हम्म। हाँ फ्लूइड निकलेगा हाँ ठीक है वाटर निकलेगा हाँ।
ठीक है, आप ये पूछ रहे हो ना ये डाई, ये डाई, ये सब्स्टिट्यूशन क्यों किया गया, सी टू एच फाइव और C two H five diethyl substitution क्यों किया गया?
उसी में जो है।
तो ये फाइव फाइव डाइथाइल सब्स्टिट्यूशन इसलिए किया गया क्योंकि ये sedative हिप्नोटिक एक्टिविटी के लिए जरूरी था। समझ में आया? For sedative and hypnotic activity five five di substitution is done.
hmm,
समझ में आ गया?
ठीक है मैम।
फिफ्थ पोजीशन पे दो सब्स्टिट्यूशन इसलिए किए गए क्योंकि sedative hypnotic एक्टिविटी चाहिए था। अगर मैं बोलूं कि आपका फर्स्ट पोजीशन पे मैंने क्यों नहीं सब्स्टिट्यूशन किया, फर्स्ट पोजीशन पे भी कर सकती थी और थर्ड पोजीशन पे भी मैं सब्स्टिट्यूशन कर सकती थी, कर सकती हूँ ना, नाइट्रोजन के नीचे मैं सब्स्टिट्यूशन कर सकती हूँ।
हम्म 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 हाँ,
तो अगर मैं फर्स्ट पोजीशन पे सब्स्टिट्यूशन कर दूंगी तो sedative hypnotic एक्टिविटी तो सही रहेगी।
हम्म
पहले पे अगर मैं कुछ भी ऐड कर दूं ग्रुप तो sedative hypnotic एक्टिविटी रहेगी।
हम्म।
बट अगर मैं थर्ड पोजीशन पे, बेटा ये आपको स्ट्रक्चर एक्टिविटी रिलेशनशिप बताना है, स्ट्रक्चर एक्टिविटी रिलेशनशिप, कौन सा ग्रुप ऐड करने से आपके स्ट्रक्चर में एक्टिविटी कम हो रही है या बढ़ रही है।
हम्म।
समझ में आया स्ट्रक्चर एक्टिविटी रिलेशनशिप का मतलब?
मैम अगर इसको थर्ड पे फर्स्ट पे कर दें तो वही तो होगी इनकी मतलब एक दूसरे से को रिलेटेड हो जाएंगे नहीं?
जैसे मैंने जन नहीं, थर्ड पोजीशन पे आप थर्ड थर्ड पोजीशन पे ग्रुप ऐड करोगे तो sedative hypnotic activity कम हो जाएगी।
नहीं हो पाएगी, कम हो जाएगी। हाँ ये केवल बारबिट्यूरेट एसिड के लिए है ना केवल ये तो?
हाँ। नहीं, सबके लिए है।
अच्छा सबके लिए है।
आगे जितने भी आप बारबिचुरेट्स के स्ट्रक्चर पढ़ोगे ना बेटा, अगर आपने पहला पोजीशन, बेटा मैं कॉमन रिंग बता रही हूँ, ये जो है ये वाली रिंग जो है आपकी, ये सब में मिलेगी आपको।
हम्म हम्म
चेंजेस कहाँ होंगे?
अच्छा
ये जो दिख रहा है आपको फिफ्थ पोजीशन पे, यहाँ पे आपको बस चेंज
हाँ जो टाइम तीन पॉइंट पे
समझ में आया? जहां पे सब्स्टिट्यूशन किया है ना आपने, वहां पे चेंजेस होंगे।
हम्म।
तो बारबिचुरिक एसिड का स्ट्रक्चर तो आप
केवल फिफ्थ पोजीशन पे चेंज हो गई मैम या सारों में हो सकते हैं?
हम्म नहीं, फिफ्थ पोजीशन पे बस होगा।
अच्छा इसके लिए है जो सीडीजी के वाले। ठीक है मैडम चलो।
ये जो आपके दो सब्स्टिट्यूशन दिख रहे हैं यहीं पे ही चेंज होंगे बस, और कहीं चेंज नहीं होगा।
ठीक है मैडम।
अब बेटा sedative hypnotic activity के लिए क्या जरूरी है? फाइव फाइव डाई सब्स्टिट्यूशन जरूरी है।
हम्म हम्म
अगर आपने वन पोजीशन पे भी सब्स्टिट्यूशन कर दिया, यहाँ पे ये नंबरिंग दिख रही है first second third fourth fifth six दिख रही है ये first second third fourth fifth sixth, ठीक है।
हम्म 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 ठीक
फिफ्थ पे करोगे तो sedative hypnotic activity आएगी, वन पे आया करोगे तो आपकी एक्टिविटी वैसी की वैसी ही रहेगी।
हम्म
बट अगर थर्ड पे आपने कोई भी सब्स्टिट्यूशन किया तो एक्टिविटी क्या हो जाएगी? कम हो जाएगी। समझ में आ गया?
हम्म
ठीक है। अब बेटा यहाँ पे जो है फिफ्थ पोजीशन पे आपको छह से दस कार्बन ही रखने हैं। अभी कितने कार्बन है? दो कार्बन है, दो और नीचे एक, ये कितने कार्बन हो गए? दो कार्बन, ठीक है।
चार कार्बन हो गए।
अगर मैं यहाँ पे ब्यूटेन भी ऐड कर लूं, दस, चार से लेके दस कार्बन ऐड कर लूं तो भी मेरे को कोई दिक्कत नहीं है, मैक्सिमम एक्टिविटी मिलेगी। समझ में आया? सी कार्बन टू की जगह मैं कार्बन दस भी कर दूंगी तो भी मेरे को कोई दिक्कत नहीं है, आपको sedative hypnotic activity मिलेगी।
ठीक है।
समझ में आया? और अगर उससे ज्यादा कार्बन बढ़ाया तो एक्टिविटी लॉस्ट हो जाएगी।
दस से ज्यादा करने पर।
एक्टिविटी लॉस्ट होने का मतलब क्या हुआ?
दस से ज्यादा कार्बन करने में मैम ये जो इसकी एक्टिविटी वो लॉस हो जाएगी है।
एक्टिविटी है वो चली जाएगी, ठीक है। अगर मैं सेकंड ऑक्सीजन, बेटा ये जो आपका सेकंड ऑक्सीजन है,
हम्म। हम्म।
ये जो सेकंड पोजीशन पे ऑक्सीजन दिख रहा है, इसकी जगह मैं सल्फर शो, सल्फर ऐड कर दूं तो ये क्या करेगा, अल्ट्रा शॉर्ट एक्टिविटी शो करेगा।
हम्म।
अल्ट्रा शॉर्ट एक्टिविटी का मतलब यहाँ पे अगर मैं डबल बॉन्ड एस कर दूं तो यहाँ पे क्या होगा, धीरे धीरे ड्रग आपकी बॉडी से मेटाबोलाइज होगी और एक्शन कितने, बेटा जितने समय तक आपकी बॉडी में ड्रग रहेगी उतने देर तक एक्शन होगा, और जितनी कम समय तक आपकी बॉडी में ड्रग, जैसे डिस्प्रिन, बेटा डिस्प्रिन बहुत कम समय तक रहती है बट एक्शन जल्दी दे देती है। वहीं पैरासिटामोल की बात करूं, चार घंटे बाद दूसरा डोज लेते हो, मतलब उसका एक्शन कितने घंटे तक रहता है, चार घंटे तक रहता है।
चार।
समझ में आ गया?
हम्म।
Okay ma'am.
अब बेटा ये रहा पहला स्ट्रक्चर किसका है, बारबिटोन का। ये वैसा ही स्ट्रक्चर है, ये जो स्ट्रक्चर है आपका ये सेम टाइम वैसा ही स्ट्रक्चर है। आपको कुछ नहीं करना, बेंजीन बनाना है, बेंजीन के अंदर के बॉन्ड्स हटा देना, फर्स्ट पोजीशन पे नाइट्रोजन, सेकंड पोजीशन पे नाइट्रोजन, थर्ड पोजीशन पे सेकंड, फोर्थ और सिक्स पे डबल बॉन्ड हो कर देना, फिफ्थ पोजीशन पे क्या आ जाएगा आपका, डाइथाइल सब्स्टिट्यूशन है, ठीक है।
राइट है।
फाइव फाइव डाइथाइल क्यों बोलोगे फाइव फाइव डाइथाइल, क्योंकि ये क्या है, आपने दो, दो फिफ्थ पे दो ग्रुप ऐड किए हैं, इसलिए फाइव फाइव डाइथाइल, और इस रिंग का नाम क्या है, बार्बिचुरिक एसिड।
दो बार आ गया ना मैम ये? ऐड कर दिया बाद में।
तो ये इसका आईयूपीएसी नेम हो गया। समझ में आ गया
ठीक है मैम, समझ में आ गया एकदम बड़े अच्छे से।
ये स्ट्रक्चर समझ में आ गया आपको?
बिल्कुल समझ में आ गया मैम।
ठीक है, अब आज तो आ रहा है ना।
हम्म। हाँ मैम आज तो मैम पीछे वाले जो है ना वो मैम एक्चुअली थोड़ा समझ में नहीं आए, तो उनको आप एक दिन रिपीट कर देना मैम, रिक्वेस्ट आपसे।
पीछे वाले है ही कहाँ, दो ही तो है। कल बताया था थायोपेंटल सोडियम और कल कीटामीन का बताया था।
नहीं मैम जो एक बार जीआई वगैरह पढ़ाए थे ना एक मैंने।
वो तो मैंने आपको वो बताया था कोलिनर्जिक सिस्टम, वो तो मुझे रिपीट करना ही पड़ेगा।
हाँ कोलिनर्जिक सिस्टम मैम, उसमें बहुत सारे एम वन एम टू वगैरह वो बताए थे ना, वो थोड़े एक बार रिपीट कर देना मैम आप।
हाँ वो तो मैं पूरा टॉपिक ही रिपीट करूंगी, कोर्स तो होने दो पहले। अब देखो बेटा, फाइव फाइव,
कोर्स नहीं, एक मैम बीच में कर देना ताकि मैम थोड़ा पढ़ लेंगे, याद नहीं रहेगा वरना।
हाँ हाँ तुम इतना कल बताना मुझे, मैं तुम्हें फिर वो रिपीट कर दूंगी।
ठीक है। ठीक है मैडम।
कल मुझे ये स्ट्रक्चर बना के बताना आप, मैं कल पूरा आपको कोलिनर्जिक रिपीट कर दूंगी, ठीक है।
मैडम पक्का बता दूंगा तो। ठीक है मैडम। ठीक है।
अब आपको कहाँ चेंजेस करना है मुझे ये बताओ इस स्ट्रक्चर में।
मैम अगर सेकंड पे या नहीं सॉरी थर्ड पे करें तो बताना मैम उसमें क्या हो जाएगा।
नहीं नहीं, स्ट्रक्चर में, इस स्ट्रक्चर में कहाँ चेंजेस करोगे, बस अगर दूसरा स्ट्रक्चर बनाना बेटा कहीं नहीं चेंज करोगे, सिर्फ यहाँ फिफ्थ पोजीशन पे चेंज कर दोगे।
क्यों? तो मैम उसका तो फिर वो।
बस हाँ।
समझ में आया? तो यहाँ पे चेंज करने के लिए आप देख सकते हो, दूसरी ड्रग का नाम क्या है बेटा?
ठीक है हाँ आया मैडम।
फिनोबार्बिटोन। बार्बिटोन आ गया, पूरा का पूरा वैसा ही बना हुआ है, देख लो।
हम्म।
बस आपने क्या किया, एक इथाइल की जगह आपने क्या यहाँ ऐड कर दिया, फिनाइल, क्योंकि क्या बोल रहा है यहाँ पे, फिनो।
रिंग ऐड कर दी।
समझ में आया क्या बोल रहा है यहाँ पे?
मैडम फिनाइल की रिंग होती है क्या मैडम?
हम्म, क्या बोल रहे हो?
फिनाइल की ये रिंग होती है क्या जो आपने इसके फिफ्थ पोजीशन पे?
हाँ बेटा, वो फिनाइल ही कहलाता है, जब वो एक कार्बन के साथ जुड़ जाएगा ना तो वो फिनाइल ही है।
अच्छा ठीक।
ठीक है, फिनोबार्बिटोन, बार्बिटोन के स्ट्रक्चर में आपने क्या ऐड कर दिया, ये फिनाइल रिंग ऐड कर दी, पूरा सेम स्ट्रक्चर है पहले स्ट्रक्चर जैसा।
अच्छा अच्छा अच्छा।
तो आप क्या करोगे, पहले बेसिक रिंग याद कर लोगे, बेसिक में क्या क्या चेंजेस हैं वो कर लोगे, और यहाँ पे अगर आपने ड्रग का नाम, पहले अपन ने क्या पढ़ा, क्या पढ़ा पहली ड्रग, बार्बिचुरिक एसिड, दूसरी क्या है, फिनोबार्बिटोन।
हम्म हम्म बार्बिट्यूरेट। हम्म।
समझ में आ गया?
हाँ हाँ।
फिनोबार्बिटोन में बस आपको क्या ऐड करना है,
C two H five C two H five di वाले हो जाएँगे मैडम।
फिनोबार्बिटोन में क्या ऐड, फिनोबार्बिटोन में क्या ऐड करना है, phenyl. C two H five कहाँ है, बार्बिचुरिक एसिड में सी टू एच फाइव था।
अच्छा अच्छा।
ठीक है, तो इसका नाम क्या हो जाएगा, five ethyl five phenyl barbituric acid. समझ में आ गया?
हम्म।
Five ethyl five phenyl barbituric acid. बेटा ये हो गए आपके कौन से स्ट्रक्चर, आपके बार्बिचुरिक एसिड के स्ट्रक्चर हो गए। अब रिंग चेंज हो जाएगी बेटा, अब आपको दूसरी रिंग याद करनी है।
हो गया। ठीक है बताऊँगा। हम्म।
अब आपको याद करनी है वन फोर बेंजोडाइजेपीन। बेटा रिंग कौन सी है, benzene,
hmm.
benzene ring, ए बेंजीन रिंग तो है ही।
हम्म।
डाइअजीन, एजा का मतलब क्या बताया था, नाइट्रोजन, और इपीन्स का मतलब सेवन मेंबर्ड रिंग। समझ में आ गया?
इनका मैडम मैडम उस अच्छा सेवन मेंबर हॉस्पिटल ठीक।
ये जो है ना आपकी ये वाली रिंग, ये कौन सी मेंबर्ड है, सेवन मेंबर्ड रिंग है। समझ में आ गया? ये जो रिंग है आपकी, ये कौन सी मेंबर्ड रिंग है, सेवन मेंबर्ड रिंग।
हम्म।
Seven number.
तो आपको वन फोर बेंजोडाइजेपीन्स में ये वाली रिंग दिख रही है आपको, ये पूरी रिंग
तो मैम इसको आपने सेग्रीगेट कैसे किया वन फोर बेंजोडाइजेपिन को बेंजीन इन सेवन मेंबर ये कैसे पता लगा मैडम ये?
नहीं, बेंजीन मीन्स आपका ये बेंजीन बना हुआ है, बाकी आपको कौन सी रिंग बनानी है, दूसरी सेवन मेंबर्ड रिंग बनानी है।
हाँ ठीक है।
तो ये सेवन मेंबर्ड रिंग बना ली दूसरी आपने।
क्यों मैम सेवन में
फिर वहां पे आपको क्या ऐड करना है, दो नाइट्रोजन।
सेवन मेंबर
क्या बोल रहे हो?
सेवन मेंबर रिंग ही क्यों बनाई मैम इसमें क्यों दूसरी क्यों नहीं बनाई?
क्योंकि एक्टिविटी इसी से ही थी। दूसरा ऐड करती तो मेरे को sedative hypnotic एक्टिविटी नहीं मिलती।
अच्छा।
बेटा कोई भी रिंग या कोई भी ग्रुप ऐड कर रही हूँ ना मैं, तो वो एक्टिविटी के लिए ही ऐड कर रही हूँ। समझ में आ रहा है?
अच्छा मैम इसको रटना पड़ेगा ऑप्शन नहीं
जो एक्टिविटी चाहिए मुझे। हम्म?
इसको रटना ही पड़ेगा क्या, और कोई ऑप्शन नहीं है क्या समझने का मैडम इसको?
बेटा जितना मैं समझा रही हूँ ना इतना समझ लिया ना तुमने तो आराम से स्ट्रक्चर बना लोगे। रटना तो पड़ेगा आपको रिंग्स को।
हम्म, हम्म,
और इतनी भी मेहनत नहीं हो रही तो केमिस्ट्री नहीं कर पाओगे फिर कहीं से कहीं तक।
हम्म।
आप ये स्ट्रक्चर बना लेना, नहीं तो आपको नंबर नहीं मिलेंगे।
बताइए मैडम आगे। हम्म
आपको फार्मास्यूटिकल केमिस्ट्री में स्ट्रक्चर से ही नंबर मिलेंगे।
हम्म
बेटा बार्बिचुरेट, बार्बिचुरिक एसिड के जितने भी स्ट्रक्चर थे मैंने बता दिया आपको। बार्बिचुरिक एसिड में पहले आपने पढ़ लिया five five diethyl barbituric acid, फिर आपने पढ़ लिया फिनोबार्बिटोन, उसमें आपका एक स्ट्रक्चर था five ethyl five phenyl barbituric acid, वो भी उसी रिंग से बना था। उसमें कौन सी रिंग थी बेटा बताओ? पायरिमिडीन रिंग थी,
हम्म।
ठीक है।
हम्म।
अब यहाँ पे जो है आपका, यहाँ पे अब इस इस रिंग में आपको क्या ऐड करना है, जैसे आपने वहां पे डबल बॉन्ड ओ ऐड किया था सेकंड पोजीशन पे, फोर्थ पोजीशन पे, सिक्स्थ पोजीशन पे, अब यहाँ पे आपको बहुत सारे ग्रुप ऐड करने हैं।
हम्म।
समझ में आया? अब ये जो है पहले बेंजीन रिंग बनाओगे, बेंजीन रिंग ये रही, फिर वन फोर बोल रहा है बेटा, तो पहले पोजीशन पे और चौथे पोजीशन पे यहाँ पे क्या ऐड कर लोगे, डाई एस नाइट्रोजन, ठीक है। वन फोर यहाँ पे क्या ऐड कर लोगे, डाई एस ऐड कर लोगे। तो अब सेवेंथ पोजीशन पे क्या क्या ऐड करोगे, इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप, जो कि इलेक्ट्रॉन लेने का काम करते हैं। तो कैसे, कोई भी ड्रग में, कोई भी ड्रग में अगर आपका क्या आ जाए, ना नहीं आ जाए, कोई भी ड्रग के नेम में अगर आपको क्या आ जाए, ना और नी, तो आपको क्या ऐड करना है वहां पे, NO2। कौन से पोजीशन पे ऐड करोगे बेटा, सेवेंथ पोजीशन पे। कोई भी ड्रग में, नाम बता दूं ड्रग का, नाइट्राजेपाम, तो क्या ऐड करोगे बेटा वहां पे, सेवेंथ पोजीशन पे क्या ऐड कर दोगे, NO2। कोई भी ड्रग में अगर आपके ड्रग के नेम में क्या आ जाए, ना और नी, तो सेवेंथ पोजीशन पे क्या ऐड करोगे,
नाइट्रोजन।
दिलीप क्या ऐड करोगे? ठीक है, यहाँ पे क्या ऐड कर दोगे? नाइट्रोजन NO2 add कर लोगे।
मैडम एग्जांपल से बताओ एक, अगर मैडम एग्जांपल से बताना एक बार कोई, जैसे कि कोई ड्रग का जिसमें अगर लास्ट सफिक्स ना नहीं है तो उसको एक बार बताना।
और अगर बेटा सफिक्स नहीं प्रीफिक्स में ही आ जाएगा, नाइट्राजेपाम, ठीक है। और अभी लिख, अभी है नीचे बता रही हूँ,
ठीक है।
एग्जाम्पल भी है। उसके बाद अगर अगर ना नी नहीं आ रहा है तो आप क्या ऐड कर लोगे वहां पे? क्लोराइड।
क्लोरीन। क्लोराइड अच्छा।
समझ में आया? हम्म, जिस ड्रग में नानी दिख रहा है वहां पे तो आप नाइट्रोजन नाइट्रेट्स ऐड कर लोगे, NO2 add कर लोगे, बट अगर नानी नहीं है तो क्या ऐड करोगे? क्लोराइड ऐड कर लोगे।
क्लोराइड।
समझ में आ गया? कौन सी पोजीशन पे ऐड करोगे?
हम्म। सेवंथ पोजीशन पे।
हम्म, और ये कौन से ग्रुप है आपके? Electron withdrawing group. अब बेटा इस फिफ्थ पोजीशन पे, इस फिफ्थ पोजीशन पे क्या ऐड करना रहता है आपको? एक फिनाइल रिंग। ये आपको दिख रही है फिनाइल रिंग, ये ये वाली रिंग आपको ऐड करनी है।
हम्म।
समझ में आया? और अगर आपको एक्स्ट्रा हेलोजन ऐड करना है बेटा, हेलोजन कौन से होते हैं?
हम्म।
फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन, ठीक है, ये सब क्या है आपके हेलोजन। मेनली आपका फ्लोरीन क्लोरीन ही ऐड होता है। तो अगर आपको एक्स्ट्रा हेलोजन ऐड करना है तो आप कौन सी पोजीशन पे ऐड करोगे? इस वाली पोजीशन पे। समझ में आया?
सेकंड पोजीशन
फिनाइल की फिफ्थ फिफ्थ पोजीशन पे जो आपने फिनाइल लगाया है उसकी सेकंड पोजीशन पे आप क्या ऐड करोगे? एक्स्ट्रा हेलोजन ऐड कर लोगे। इतना समझ में आया? ये कौन सी रिंग के बारे में पढ़ रहे हो आप? वन फोर बेंजोडाइजेपिन रिंग के बारे में पढ़ रहे हो। अब यहाँ पे आप देख सकते हो, यही मैंने बताया, जो एक्स्ट्रा हेलोजन आपको ऐड करना होगा फ्लोरीन क्लोरीन, वो आप किस पे ऐड करोगे?
सेकंड पोजीशन.
सेकंड पोजीशन पे ऐड करोगे फिनाइल की। थर्ड पोजीशन पे हमेशा कौन सा ग्रुप रहेगा बेटा? OH या फिर सी डबल ओ एच। ये थर्ड पोजीशन है।
OH ma'am acidic नेचर के होते हैं ना OH वाले जो भी होते हैं।
इस थर्ड पोजीशन नहीं बेटा, एसिडिक का नहीं है मतलब यहाँ पे। यहाँ पे OH ऐड करने का मतलब है कि आप क्या ऐड कर रहे हो, इसको क्या बना रहे हो? पोलर बना रहे हो, मतलब वाटर सॉल्यूबल बना रहे हो, आपकी बॉडी में सॉल्यूबलाइज होके एक्शन दे। इस थर्ड पोजीशन पे आपको क्या ऐड करना है, या फिर OH ऐड करोगे या फिर क्या ऐड करोगे बेटा? सी डबल ओ एच। समझ में आया? ये दो चीजें ऐड करोगे। अभी तक अपन ने क्या पढ़ा? फर्स्ट और फोर्थ पे नाइट्रोजन ग्रुप ऐड है, उसके बाद सेवेंथ पोजीशन पे आप क्या ऐड करोगे? नानी। नानी होगा तो आप क्या ऐड कर लोगे ड्रग में? NO2 add कर लोगे। दूसरा, अगर आपको एक्स्ट्रा हेलोजन ऐड करना है तो इस फिफ्थ पोजीशन पे जो भी बेंजीन होगी, इस बेंजीन के सेकंड पोजीशन पे ऐड कर लोगे। समझ में आ गया? और अगर ड्रग में नानी नहीं है तो यहाँ पे क्या ऐड कर दोगे? क्लोरीन। ये सब कुछ है, इतना पढ़ा दिया है मैंने।
अब आगे है बेटा कि अगर आपने थर्ड ये जो आपका क्या रहता है थर्ड पोजीशन पे ओ एच और C double C double O H है, ये किसके लिए रिस्पॉन्सिबल है बेटा? उसकी फार्माकोकाइनेटिक एक्टिविटी के लिए। यही बताया मैंने क्यों एक्टिविटी के लिए रिस्पॉन्सिबल है, क्योंकि उसकी पोलरिटी के कारण। मेटाबॉलिज्म जो है पोलर ड्रग का वो फास्ट होता है और ड्यूरेशन ऑफ एक्शन कैसा होता है, कम। और अगर इसी बात इसी जगह मैं बोलूं लिपिड ड्रग है तो लिपिड ड्रग का मेटाबॉलिज्म कम होगा और ड्यूरेशन ऑफ एक्शन क्या होगा, ज्यादा होगा। समझ में आ गया?
मैडम लिपिड ड्रग कौन से होते हैं?
लिपिड ड्रग जो भी आपके सीएनएस तक जा रहे हैं, साइकोटिक, अभी साइकोटिक ड्रग पढ़ाऊंगी नेक्स्ट उसमें, तो वो सब कहाँ तक जाएंगे, आपके ब्रेन तक जाएंगे।
अच्छा, मैडम आपने एक- अभी एक बताया था कि जिसकी पोलरिटी ज्यादा होती है उसका मेटाबॉलिज्म क्या बोले हैं अब वो ज्यादा होता है, वो कैसे होता है मैम थोड़ा बताओ।
तो जल्दी बेटा, वो ड्रग में जितना आपकी लिपिड में बेटा, लाइक डिजोल्व लाइक थ्योरी, आपकी बॉडी से पानी वाली चीजें जल्दी निकल जाएंगी, बट लिपिड आपकी सेल मेम्ब्रेन किससे बनी हुई है, आपकी सेल मेम्ब्रेन लिपिड नेचर की है, तो उसको होल्ड करने के, होल्ड करके रखेगी और उसको वाटर सॉल्युबल फॉर्म करने में, इसके लिए आपको मेटाबॉलिज्म पढ़ना पड़ेगा।
अच्छा।
इतना समझ लो अभी कि lipid, lipid drug, lipid nature की ड्रग है तो उसका मेटाबॉलिज्म धीरे होगा और वो बॉडी से, बॉडी में लंबे समय तक रहेगी। तो ड्रग अगर लंबे समय तक है तो एक्शन कितने देर तक रहेगा, लंबे समय तक रहेगा।
तक रहेगा।
समझ में आ गया?
हम्म।
अब बेटा ऊपर यहाँ पे आप देख सकते हो दो डबल बॉन्ड है, एक फर्स्ट पोजीशन पे है ये वाला, एक ये रहा डबल बॉन्ड, एक फोर्थ पोजीशन पे डबल बॉन्ड है, दिख रहा है?
हम्म।
अगर मैं बोलूं कि ऊपर का डबल बॉन्ड हटा रहे हो तो एक्टिविटी में कोई फर्क नहीं आएगा, पर अगर ये वाला डबल बॉन्ड हटा दोगे तो एक्टिविटी क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। समझ में आया? डबल बॉन्ड हटाना लगाना भी बहुत जरूरी है।
हम्म।
अगर मैं ये डबल बॉन्ड हटा रही हूँ तो यहाँ पे मुझे क्या ऐड करना पड़ेगा, बाहर डबल बॉन्ड ओ ऐड करना पड़ेगा। अगर ऊपर का डबल बॉन्ड ओ हटाओगे तो कोई दिक्कत नहीं है, बट नीचे का डबल बॉन्ड नहीं हटा सकते आप, क्योंकि क्या होगा, एक्टिविटी कम हो जाएगी। उसके बाद बेटा यहाँ पे यही बोला गया है, फर्स्ट डबल बॉन्ड रिड्यूस करोगे तो कोई बात नहीं, एक्टिविटी बढ़ेगी, बट अगर फोर्थ का डबल बॉन्ड कम किया तो आपको क्या होगा, एक्टिविटी, ये ऊपर वाले का ऊपर वाले का मतलब क्या इंक्रीज, और नीचे वाले का मतलब क्या है, डिक्रीज।
बढ़ रही है।
अगर डबल बॉन्ड फर्स्ट वाले पोजीशन का डबल बॉन्ड वो रिमूव कर रहे हो तो मैंने आपको बता दिया आपको क्या ऐड करना पड़ेगा वहां पे, डबल बॉन्ड हो, बताया अभी?
डिक्रीज डिक्रीज होगी। रिप्लेस करना पड़ेगा ठीक।
अगर आपने सेकंड पोजीशन से डबल बॉन्ड ओ फर्स्ट पोजीशन से डबल बॉन्ड ओ रिमूव किया है तो डबल बॉन्ड रिमूव किया है तो आपको वहां पे क्या प्लेस करना पड़ेगा, ये डबल बॉन्ड ओ। एक स्ट्रक्चर बता देती हूँ आपको।
मैम एक क्वेश्चन है मेरा।
हम्म।
मैम ये जो आप जो ये बता रहे हो कि डबल बॉन्ड ये मैम सारे बुक में दे रखे हैं क्या?
हाँ, कहीं भी देख लेना तुम।
नहीं आप मैम इसको थोड़ा एलिब्रेट कर रहे हो ना थ्योरेटिकल पार्ट को, जो इसकी स्ट्रक्चर्स को,
कौन सी बुक प्रेफर कर रहे हो? हम्म।
तो वो बुक में है सब चीजें मैम? क्योंकि मैम आप जो पढ़ा रहे हो उसको मैम अगर रिवाइज करें तो जल्दी रिवाइज करने पे याद हो जाएगा ना, इसलिए पूछना चाह रहा हूँ मैम ये क्वेश्चन।
बेटा बुक में तुम्हें इससे भी टफ दिया हुआ होगा। तो जल्दी रिवाइज करने के लिए कहाँ से रिवाइज करोगे?
नहीं नहीं, आप जो पढ़ा रहे हो ये की सब चीजें मैम आप पीडीएफ फाइल हम आपसे ले लेंगे, फिर उसके बाद जो बुक में दे रखा ना कि हाँ इससे मैम डिटो थोड़ा टाइप है तो मिलता जुलता उसे पढ़ लेंगे तो इजी वे में समझ में आ जाएगा मैम, कहने का मतलब ये है मैम।
तो बुक में इससे भी कठिन दिया हुआ है।
तो फिर तो मुश्किल, ठीक है मैम चलना तो हम्म।
बुक में आपको टफ ही दिया हुआ है। एक बार इसका स्ट्रक्चर बेटा जाके एस आर पढ़ना इसका एक बार बुक से। क्या पढ़ोगे?
ऐसे यार, ये क्या होता है मैम ऐसे यार?
S A R, detail, structure activity relationship.
अच्छा ठीक है मैम।
अब देख लो यहाँ पे ये पूरा का पूरा वैसा ही स्ट्रक्चर है।
हम्म
क्या ड्रग का नाम क्या है यहाँ पे?
हम्म।
नाइट्राजेपाम। तो यहाँ पे क्या ऐड करोगे सेवेंथ पोजीशन पे? मैंने बोला था नानी आ जाए तो क्या ऐड करोगे?
बेंजीन। नानी आ जाए, नानी अगर इसमें इन आएगा ना मैम तो एनओ टू ऐड करेंगे।
ठीक है, कौन से पोजीशन पे बोला था?
सेवन्थ पोजीशन पे।
सेवेंथ पोजीशन पे।
हम्म
तो ये ऐड हो गया एनओ टू।
हम्म
रिंग पूरी सेम है। यहाँ फर्स्ट पोजीशन का डबल बॉन्ड हटाया तो ऊपर क्या ऐड कर दिया?
हम्म।
डबल बॉन्ड ओ ऐड कर दिया।
डबल बॉन्ड ओ ऐड कर दिया। हम्म
ये पूरा उसी से ही स्ट्रक्चर रिलेटेड नाइट्राजेपाम का। समझ में आ गया?
हम्म। आ रहा मैम अब तो समय में थोड़ा थोड़ा तो आ रहा है।
अब इसकी प्रैक्टिस करना है, इसके आगे का मैं कल बताऊंगी आप लोगों को।
मैम ये पीडीएफ डाल देना ग्रुप में एक बार, थोड़ा सर को डाल देना, सर को बोल देना।
हाँ ठीक है, मैं सर को डाल दूंगी।
ठीक है मैम।
इतना पढ़ के रखना जितने स्ट्रक्चर आज बताएं। बार्बिचुरेट की बेसिक रिंग पढ़ना, बार्बिचुरिक एसिड वाली जो पायरिमिडिन रिंग बताई थी, पायरिमिडिन रिंग ये वाली, फर्स्ट और थर्ड पोजीशन पे नाइट्रोजन, समझ में आ गया?
हम्म हम्म
ये वाली रिंग पढ़ लोगे।
ठीक है मैम।
दूसरी कौन सी रिंग पढ़ लोगे? वन फोर बेंजोडाइजेपिन रिंग। ये भी कौन सी रिंग है? नीचे वाली वन फोर बेंजोडाइजेपिन रिंग। ये दो रिंग पढ़ना। इसके मैंने तीन स्ट्रक्चर बता दिए, एक नाइट्राजेपाम का स्ट्रक्चर बताया है, उससे दो स्ट्रक्चर बताए थे आपको, एक बार्बिचुरिक एसिड का स्ट्रक्चर बताया था और एक फिनो आपका फिन, फिनोबार्बिटोन का स्ट्रक्चर बताया था। ठीक है, फिनोबार्बिटोन में क्या करोगे? बस फिनाइल रिंग ऐड करना है।
हम्म
समझ में आ रहा है इतना?
हाँ मैम आज तो आया समझ में थोड़ा।
वो तो आ जाएगा धीरे धीरे अगर आप लोग पढ़ोगे तो। बाकी आपको कोई भी डाउट हो तो मैं वो क्लियर करूंगी, पहले आप खुद भी कोशिश करिए उसको पढ़ने की।
हम्म।
ठीक है, मैं क्लास एंड कर रही हूँ।
ठीक है मैम, thank you ma'am.